उसके बाद है question number 8, draw the chart of ornithine या यूरिया साइकिल। ऑर्निथीन साइकिल या यूरिया साइकिल भी इसको कहते हैं, उसका आपने चार्ट बनाना है, यानी कैसे वो प्रोसेस चलता है, पूरा का पूरा साइकिल बनाना है आपने। स्टूडेंट ये आपके सामने ऑर्निथीन साइकिल का एक चार्ट बना हुआ है, एक डायग्राम बनी हुई है, आप देख सकते हैं इसको। इस डायग्राम में आपको तीन चीज़ें, तीन स्टेप दिखाए गए हैं। सबसे पहले ऑर्निथीन का कन्वर्जन सिट्रोलिन में, ये स्टेप नंबर 1 है। सिट्रोलिन का कन्वर्ट आर्जिनिन में, ये स्टेप नंबर 2 है। और आर्जिनिन का कन्वर्जन ऑर्निथीन में, ये स्टेप नंबर 3 है। हम लोग इसका एक लेक्चर भी लेंगे जिसमें हम ये पूरा चार्ट बनाना सीखेंगे कि वो कौन सा एक शॉर्टकट मेथड है जिसके ज़रिए से बासानी इस चार्ट का, चार्ट को जो हम जो है ना याद कर सकते हैं, बना सकते हैं। फिलहाल ये चार्ट इस तरीके से बनेगा, इसका लेक्चर भी होगा तो आप वो लेक्चर भी देख सकते हैं ऑर्निथीन साइकिल का। नेक्स्ट क्वेश्चन है state the names and effect of hormones on kidney. Kidney के ऊपर जो हार्मोन अपना इफेक्ट शो करते हैं उनके नाम भी बताने हैं और इफेक्ट्स भी बताने हैं कि वो उनके नाम क्या है और उनका इफेक्ट क्या होता है। सबसे पहला हार्मोन है एंटी डायूरेटिक हार्मोन, जिसको एडीएच भी कहते हैं। इसको एंटी डायूरेटिक हार्मोन इसलिए कहा जाता है कि ये यूरिन की कंसंट्रेशन को कम करता है वाटर को रीअब्जॉर्ब करके। वैसोप्रेसिन भी कहते हैं इसको। ये पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड से रिलीज होता है और इसका काम होता है कि वाटर को रीअब्जॉर्ब करना फ्रॉम कलेक्टिंग डक्ट्स। इसके अलावा नेक्स्ट जो हार्मोन है वो है अल्डोस्टेरोन। अल्डोस्टेरोन जो हार्मोन होता है ये एड्रिनल कॉर्टेक्स से रिलीज होता है और इसका काम होता है सोडियम आयंस की रीएब्जॉर्प्शन करना। तीसरा हार्मोन है पैराथार्मोन और सिक्रीटेड बाय पैराथायराइड ग्लैंड और इसका काम होता है कैल्शियम आयंस को एब्जॉर्ब करना नेफ्रॉन से। Question number 10, define renal failure and kidney stone. Renal failure किसे कहते हैं और किडनी स्टोन किसे कहते हैं, इसको आपने डिफाइन करना है। Renal failure, a condition in which the kidneys stop working and are unable to remove waste from the blood is called renal failure. यानी एक ऐसी कंडीशन जिसमें किडनीज अपना काम करना छोड़ दें और किडनीज अपना काम नहीं करेंगी तो क्या होगा, जो वेस्ट मटेरियल रिमूव करने का उसका काम है वो हो नहीं पाएगा, जिससे ब्लड में वेस्ट मटेरियल एक्यूमुलेट होना शुरू कर देता है। इसके बाद है kidney stone, a hard piece of material that form in one or both of your kidneys when high level of certain minerals such as calcium phosphate और कैल्शियम ऑक्सलेट। यानी हमारे बॉडी में अगर कैल्शियम फॉस्फेट या कैल्शियम ऑक्सलेट की कंसंट्रेशन बढ़ जाए तो प्रिसिपिटेट होकर एक हार्ड पीस या हार्ड मास बना लेते हैं और इस हार्ड पीस या हार्ड मास को किडनी स्टोन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है define feedback and differentiate between positive and negative feedback. आपने फीडबैक को डिफाइन करना है, डेफिनेशन फीडबैक आपको पता है अगर आपने लेक्चर देखा होगा तो, और पॉजिटिव और नेगेटिव फीडबैक के अंदर डिफरेंस आप बताएं कि डिफरेंस इन दोनों के बीच में क्या होता है।
Answer, The feedback mechanism is the phys-, uh, physiological regulatory system in a living body that work to check and balance mechanism to the normal internal state. यानी फीडबैक मैकेनिज्म हमारी बॉडी का फिजियोलॉजिकल मैकेनिज्म है, नॉर्मल एक मैकेनिज्म है जो कि बॉडी के अंदर क्या काम करता है, चेक और बैलेंस करने का काम करता है हमारी इंटरनल स्टेट्स को। The major difference between positive and negative feedback mechanism is positive feedback mechanism produce similar effect and negative feedback mechanism produce opposite effects. Examples are positive feedback mechanism की एग्जाम्पल हीट स्ट्रोक अभी हमने पढ़ा, और एग्जाम्पल नेगेटिव फीडबैक की थर्मोरेगुलेशन है। Why excretion does not pose any problem in plants, question number 12। यानी अगर प्लांट्स में एक्सक्रीशन का प्रोसेस ना हो तो भी प्लांट को कोई प्रॉब्लम नहीं होती, इसकी वजह क्या है? Answer, excretion does not pose any problem any problem in plants because rate of catabolism is much less in plant than animal of the same weight. यानी प्लांट्स के अंदर रेट ऑफ Catabolism जो होता है वो कम होता है एनिमल्स के मुकाबले में। अब ये रेट ऑफ Catabolism या Anabolism क्या है, आप लेक्चर देखेंगे इसका तो आपको इसका अंदाज़ा हो जाएगा। इसके अलावा मैट्रिक क्लास की प्लेलिस्ट में भी इसका एक लेक्चर मौजूद है कि फोटोसिंथेसिस और रेस्पिरेशन में क्या फ़र्क है। ये दोनों Catabolism और Anabolism के प्रोसेस होते हैं, उसका डिटेल डिफरेंस मौजूद है डायग्राम्स के साथ। Point number 2, waste of catabolism is use in anabolism as a reactant. Catabolism का जो वेस्ट है यानी जो उसकी प्रोडक्ट होती है कार्बन डाइऑक्साइड वाटर होता है, ये दोनों की दोनों रिएक्ट करके फोटोसिंथेसिस में इस्तेमाल हो जाती हैं, यानी Anabolism में प्रोसेस में इस्तेमाल हो जाती हैं। Catabolism और Anabolism का अगर लेक्चर आप लोगों ने नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, ये लेक्चर देखिएगा और इसके बेसिक कॉन्सेप्ट आपके डेफिनेटली क्लियर हो जाएंगे। इसके बाद number 3 point, metabolism in plant is carbohydrate based, so it does not produce any toxic product. Animal में प्रोटीन बेस्ड होता है तो इसमें अमोनिया बनती है और इस अमोनिया की वजह से एक टॉक्सिक, अमोनिया एक टॉक्सिक प्रोडक्ट है जिसकी वजह से एलिमिनेशन एक बड़ी इंपॉर्टेंट प्रोसेस बन जाता है ह्यूमन में या एनिमल्स में। लेकिन प्लांट्स में तो कार्बोहाइड्रेट बेस्ड मेटाबॉलिज्म होता है जिसकी वजह से किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम नहीं होती कि अगर वो एक्सक्रीशन ना भी करें तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं होती। स्टूडेंट, ये शॉर्ट क्वेश्चन थे साइंटिफिक रीज़न जिनको आज हमने कंप्लीट कर लिया है। आई होप कि आपको इससे काफ़ी मदद मिलेगी। आप इनको नोट्स के तौर पर, अ, लिख सकते हैं और एग्जाम की प्रिपरेशन कर सकते हैं। इंशाल्लाह बहुत जल्दी हम लोग लॉन्ग क्वेश्चंस की भी, अ, एक्सरसाइज अपलोड कर देंगे। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दूसरों के साथ शेयर भी करें। शुक्रिया।